हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल study147 में। आज के video में हम samvidhan sabha इसको डिटेल से cover करेंगे, जैसे कि स्वतंत्र भारत का पहला मंत्रिमंडल कौन सा था, प्रमुख समितियां और samvidhan sabha से रिलेटेड जो भी महत्वपूर्ण तथ्य हैं उन सभी को भी cover करेंगे। तो video के अंत तक का बने रहिएगा और अगले video में हम इससे रिलेटेड जितने भी एमसीक्यू प्रश्न हैं उनको cover करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं samvidhan sabha। samvidhan sabha क्या है? तो samvidhan sabha देश में संविधान के निर्माण के लिए प्रतिनिधियों की सभा, इसी को samvidhan sabha कहा गया था। अब ये जो samvidhan sabha है इसका निर्माण या फिर गठन कब किया गया? तो samvidhan sabha इसका निर्माण किया गया था जुलाई 1946 को। तो ये डेट याद रखनी आपको, जुलाई 1946, इसी दिन samvidhan sabha का गठन किया गया। samvidhan sabha इसका जो विचार है ये सर्वप्रथम स्वराज पार्टी ने 1924 के अंदर प्रस्तुत किया था। अब ये जो स्वराज पार्टी है इसकी स्थापना हुई थी 1923 के अंदर। तो 1923 इसी दिन हुई थी ये जो स्वराज पार्टी है इसकी स्थापना, और इसकी स्थापना की थी सी आर दास ने, यानी जो चित्तरंजन दास है इन्होंने की थी स्वराज्य पार्टी की स्थापना। और इसी पार्टी ने 1924 के अंदर samvidhan sabha का विचार प्रस्तुत किया। शुरुआत में samvidhan sabha के अंदर कुल तीन सौ नवासी सदस्य थे, जिनमें से 293 यह तो ब्रिटिश प्रांतों से थे, जबकि 93 यह देसी रियासतों से, और 4 चीफ कमिश्नर क्षेत्रों के प्रतिनिधि इसमें शामिल हुए। तो ये थे samvidhan sabha के अंदर कुल सदस्य। इन्हीं सदस्यों के अंदर से दो हज-, ये 208 यह कांग्रेस के सदस्य थे, 73 थे मुस्लिम लीग के, और 15 सदस्य यह अन्य या फिर स्वतंत्र उम्मीदवार थे। तो यहाँ से भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि जैसे मुस्लिम लीग, इससे कितने सदस्य इसमें शामिल हुए। samvidhan sabha के अंदर कुल 15 महिला सदस्य थी। यहाँ से बार-बार एग्जाम के अंदर क्वेश्चन बनता है कि samvidhan sabha इसके अंदर कुल कितनी महिला सदस्य थी, तो इसमें टोटल 15 महिलाएं सदस्य थी। विभाजन के बाद samvidhan sabha इसका पुनर्गठन 31 अक्टूबर 1947 को किया गया, जिसके तहत सदस्यों की संख्या यह 299 हो गई थी। इनमें से 229 यह तो विभिन्न प्रांतों से थे और 70 थे देसी रियासतों से। नेक्स्ट है 26 जुलाई 1943, इस दिन पाकिस्तान के लिए एक अलग से samvidhan sabha बनाने की घोषणा की गई। संविधान निर्माण इसमें टोटल 2 वर्ष 11 महीने और 18 दिन का समय लगा और जिसमें कुल 114 दिन के लिए चर्चा हुई थी।
संविधान निर्माण में कुल लागत यह आई थी तिरसठ लाख छियानवे हजार सात सौ उनतीस रुपये। संविधान बनाने के समय इसमें कुल 22 भाग थे और तीन सौ पिचानवे अनुच्छेद थे। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, यहाँ से बार बार क्वेश्चन बनता है कि जब संविधान बना था उस समय इसमें कुल कितने भाग थे, तो उस समय थे इसमें टोटल 22 भाग और अनुच्छेद की बात की जाए तो अनुच्छेद थे टोटल तीन सौ पचानवे, जबकि 8 अनुसूचियां इसमें शामिल थी। नेक्स्ट है संविधान सभा से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तिथियां, जिसमें सबसे पहले हम बात करें 9 दिसंबर 1946, इस दिन संविधान सभा की प्रथम बैठक आयोजित हुई और इसमें अस्थायी अध्यक्ष बनाए गए थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। मुस्लिम लीग जो है इन्होंने इस बैठक का बहिष्कार किया। तो 9 दिसंबर इस दिन तो प्रथम बैठक हुई थी जिसमें अस्थायी अध्यक्ष बनाए गए थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, जबकि 11 दिसंबर 1946 इस दिन दूसरी बैठक हुई थी जिसमें स्थायी अध्यक्ष बना दिए गए थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। 13 दिसंबर 1946 इस दिन संविधान सभा की तीसरी बैठक आयोजित हुई जिसमें जो पंडित जवाहरलाल नेहरू है इन्होंने उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया था। तो ये संविधान सभा की टोटल जो तीन बैठकें हैं ये आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट है और याद रखनी है। कौन कौन सी बैठक है एक बार मैं वापस से आपको इनका रिवीजन करवा देता हूँ। तो संविधान सभा की पहली बैठक तो हुई थी 9 दिसंबर को, दूसरी बैठक हुई थी 11 दिसंबर को। 9 दिसंबर के दिन अस्थायी अध्यक्ष बनाए गए थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। 11 दिसंबर के दिन जो दूसरी बैठक हुई थी उसमें स्थायी अध्यक्ष बनाए थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और तीसरी बैठक हुई थी 13 दिसंबर को, इस दिन पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया। संविधान सभा ने संविधान का 3 बार वाचन किया गया। तो मोस्ट इंपोर्टेंट है संविधान का वाचन, यह कुल कितनी बार हुआ था? 3 बार। अंतिम रूप से 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा के द्वारा इसको पारित कर दिया गया। नेक्स्ट है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, इस दिन संविधान पारित करने के समय कुल दो सौ चौरासी सदस्य उपस्थित थे। तो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा कि जब संविधान पारित हुआ था 26 नवंबर 1949 को, तो उस समय कुल कितने सदस्य उपस्थित थे? तो उस समय थे टोटल 284 सदस्य। नेक्स्ट है इस दिन केवल 15 अनुच्छेद को लागू किया गया, यानी जो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास थी उस दिन 15 अनुच्छेद लागू किए गए थे, जबकि जो बाकी के अनुच्छेद हैं ये 26 जनवरी 1950 को लागू किए गए। संविधान सभा की अंतिम बैठक जिसका आयोजन किया गया था 24 जनवरी 1950 को, और इस दिन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इनको भारत के प्रथम राष्ट्रपति बनाया गया।
नेक्स्ट है भारत का संविधान यह 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पूरा बनकर तैयार हो गया था और उसके बाद में 26 जनवरी 1950 इस दिन इसको लागू किया गया। अब ये 26 जनवरी को ही क्यों लागू किया गया था? क्योंकि 26 जनवरी 1930 को कांग्रेस ने लाहौर के अंदर रावी नदी के तट पर तिरंगा फहराया था। तो तिरंगा यह पहली बार फहराया था और पहली बार मनाया गया था स्वतंत्रता दिवस कब? 26 जनवरी 1930 को। इसीलिए 26 जनवरी 1950 को संविधान को लागू किया गया। 26 जनवरी को हम गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं, जबकि 15 अगस्त को मनाया जाता है स्वतंत्रता दिवस। samvidhan sabha के द्वारा अपनाई गई तीन महत्वपूर्ण कार्य यह कौन-कौन से हैं? तो सबसे पहला कार्य कौन सा हो जाएगा? राष्ट्रीय ध्वज। राष्ट्रीय ध्वज इसको मंजूरी दी गई थी 22 जुलाई 1947 को, यानी राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया गया था 22 जुलाई 1947 को। उसके बाद में राष्ट्रीय गान इसको अपनाया गया था 24 जनवरी 1950 को, जबकि राष्ट्रगीत इसको अपनाया गया था 26 जनवरी 1950 को। तो ये तीन डेट यह आपको याद रखनी है। नेक्स्ट, स्वतंत्र भारत का पहला मंत्रिमंडल, जिसमें हम बात की जाए कि पहले प्रधानमंत्री कौन थे या फिर विदेश मंत्री, यह थे जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट है सरदार वल्लभ भाई, जो कि गृह मंत्री या फिर सूचना एवं प्रसारण मंत्री थे। राजेंद्र प्रसाद जो कि खाद्य एवं कृषि मंत्री थे। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद मोस्ट इंपोर्टेंट है, यहाँ से बार बार क्वेश्चन बनता है कि भारत के पहले शिक्षा मंत्री कौन थे, तो यह थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। भारत के पहले रेल मंत्री की बात की जाए तो यह हो जाएंगे जॉन मथाई। बी आर अंबेडकर विधि मंत्री थे। जगजीवन राम जो कि श्रम मंत्री थे। सरदार वल्लभदेव पटेल, ये बल्लभदेव सिंह, यह थे रक्षा मंत्री। नेक्स्ट है राजकुमारी अमृता कौर जो कि स्वास्थ्य मंत्री थी। सी एच बाबा यह वाणिज्य मंत्री थे। षणमुगम शेट्टी यह वित्त मंत्री थे और डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी जो कि उद्योग और आपूर्ति मंत्री थी। नेक्स्ट है samvidhan sabha की कुछ प्रमुख समितियां। तो जो भी प्रमुख समितियां उनको एक बार कवर करते हैं। सबसे पहले प्रारूप समिति। प्रारूप समिति, इसके अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, मोस्ट इंपोर्टेंट हो जाएगी प्रारूप समिति। कार्य संचालन समिति के अध्यक्ष थे के एम मुंशी। संघ शक्ति समिति के अध्यक्ष थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। मूल अधिकार एवं अल्पसंख्यक मंत्री समिति जिसके अध्यक्ष थे सरदार पटेल।
नेक्स्ट है संघ संविधान समिति पंडित, इसके उपाध्यक्ष ये अध्यक्ष कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। प्रक्रिया समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। वार्ता समिति जिसके अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। एक है अपने पास में झंडा समिति, मोस्ट इंपोर्टेंट है झंडा समिति, जिसके अध्यक्ष थे जेपी कृपलानी। प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष थे सरदार पटेल। और एक है अल्पसंख्यक उप समिति जिसके अध्यक्ष थे एच सी मुखर्जी। चलिए आगे हम बात करते हैं प्रारूप समिति, जो शुरू में मैंने बताया था प्रारूप संबंधी। तो बी एन राव के द्वारा संविधान के प्रारूप पर विचार विमर्श करने के लिए संविधान सभा ने 29 अगस्त 1947 को एक संकल्प पारित किया, जिसके तहत प्रारूप समिति का गठन किया गया। प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर इनको बनाया गया और प्रारूप समिति इसमें टोटल सात सदस्य थे। अब ये सात सदस्य कौन-कौन से थे? तो एक तो थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो कि इसके अध्यक्ष थे, एन गोपाल स्वामी अय्यर, अलादी कृष्णा स्वामी अय्यर, कन्हैयालाल मणिकलाल मुंशी, सैयद मोहम्मद सादुल्ला, एक है एन माधवराव और एक थे डीपी खेतान। डीपी खेतान जो कि 1948 में इनकी मृत्यु के बाद में जो टीटी कृष्णामाचार्य इनको सदस्य बनाया गया। तो ये थी संविधान सभा। यहाँ पे संविधान सभा की कुछ इंपॉर्टेंट एक बार मैं क्वेश्चन बता देता हूँ कि संविधान सभा की पहली बैठक यह कब आयोजित की गई थी? 9 दिसंबर 1946 को नई दिल्ली के अंदर, और इसके अस्थायी अध्यक्ष बनाए गए थे सच्चिदानंद सिन्हा को। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष यह थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। संविधान सभा के सदस्य कौन थे? तो शुरुआत में संविधान सभा के अंदर कुल तीन सौ नवासी सदस्य थे, जिनमें से दो सौ तिरानवे ब्रिटिश प्रांतों से थे और 93 यह देसी रियासतों थे, जबकि चार थे इसमें चीफ कमिश्नर क्षेत्रों से। संविधान सभा के अध्यक्ष यह बनाए गए थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को 11 दिसंबर 1946 को। तो यह था आज का हमारा वीडियो। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल study147 इसको सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट स्टडी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नेक्स्ट video में हम संविधान सभा इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, मोस्ट लगभग 80 प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को हम कवर करेंगे नेक्स्ट video में। तो आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल study147 को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट स्टडी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।